और खबर आपको उत्तर प्रदेश के श्रावस्ती से बता दें, जहां पर स्वास्थ्य विभाग की टीमों की छापेमारी से झोला छाप डॉक्टरों में हड़कंप मचा हुआ है। गौरतलब है कि जिलाधिकारी के निर्देश पर मुख्य चिकित्सा अधिकारी के द्वारा सभी सीएससी अधीक्षक को यह निर्देश दिया गया है कि वो अपने अपने क्षेत्र में जा करके देखें कि कहां पर फर्जी nursinghome, कहां पर फर्जी अल्ट्रासाउंड मशीन, कहां पर <clears throat> फर्जी clinic खुला हुआ है। इसी क्रम में डॉक्टर डी के सिंह की अगुवाई में इकौना सीएससी अधीक्षक आशीष श्रीवास्तव ने इकौना क्षेत्र में छापेमारी की, जहां पर सबसे पहले इकौना के किढ़ौना चौराहे पर पहुंच करके एक यादव मेडिकल सेंटर और clinic को सीज किया गया। जब यहां पर स्वास्थ्य विभाग की टीमें पहुंची तो शटर बंद करके जो फर्जी डॉक्टर है, जो झोला छाप डॉक्टर है, वो यहां से फरार हो गया और यहां पर एक कंपाउंडर इलाज करते हुए पाया गया। सीएससी अधीक्षक के द्वारा जब डिग्री मांगी गई, जब कागजात मांगे गए तो वहां पर कुछ भी नहीं मिला। इसके बाद में स्वास्थ्य विभाग की टीमों ने <clears throat> medical store और फर्जी clinic को सीज कर दिया है और रिपोर्ट डॉक्टर डी के सिंह ने मुख्य चिकित्सा चिकित्सा अधिकारी और एसडीएम को सौंपा है। तो इसी क्रम में स्वास्थ्य विभाग की टीमें पूरे जनपद में इस वक्त छापेमारी कर रही हैं। कई जगह से स्वास्थ्य विभाग को शिकायतें प्राप्त हुई हैं कि बिना प्रशिक्षण के, बिना पढ़े लिखे फर्जी लोग डॉक्टर बन करके मरीजों का इलाज कर रहे हैं, जिससे मरीजों को काफ़ी खामियाजा भुगतना पड़ रहा है। कई मरीजों की जान चली गई है, जिसमें कई महिलाओं और बच्चों की हालत बहुत ही ज़्यादा खराब हो गई है, जिनको इकौना सीएससी से भिनगा जिला अस्पताल से बहराइच रिफर किया जाता है। तो झोला छाप डॉक्टरों के विरुद्ध ये कार्रवाई स्वास्थ्य विभाग की कम से कम एक महीने तक चलेगी। एक महीने के अंदर पूरे ज़िले में स्वास्थ्य विभाग की टीमें छापेमारी करेंगी और जो लोग अपना शटर बंद करके फरार हो चुके हैं, जो लोग फर्जी nursinghome, फर्जी मेडिकल स्टोर और बिना रेडियोलॉजिस्ट के अल्ट्रासाउंड मशीनें रख करके अपना दुकान चला रहे हैं, उनके विरुद्ध कार्रवाई की जाएगी। उनका, उनके भागने के बावजूद भी सीएससी अधीक्षक ने कहा है कि उनका नाम पता नोट करके स्थानीय थाने को और मुख्य चिकित्सा अधिकारी को दिया जाएगा ताकि उनके ऊपर एफआईआर दर्ज कराई जा सके। तो स्वास्थ्य विभाग की छापेमारी से इस वक्त पूरे जिले में हड़कंप मचा हुआ है। स्वयं मुख्य चिकित्सा अधिकारी भी छापेमारी पर निकल चुके हैं। गौरतलब है कि इकौना के बीरपुर में, इकौना के समगड़ा में और आसपास के इलाकों में, कटरा बाजार में बहुत सारे ऐसे अवैध फर्जी clinic संचालित हो रहे हैं। बहुत सारे लोगों ने मेडिकल स्टोर खोल के रखा हुआ है और मेडिकल स्टोर के अंदर ही वो दवा इलाज भी कर रहे हैं। ना ही उनके पास कोई फार्मासिस्ट की डिग्री है, ना ही उनके पास कोई डॉक्टर की डिग्री है, लेकिन फर्जी तरीके से मरीजों का इलाज कर रहे हैं। मरीजों की ज़िंदगी के साथ खिलवाड़ किया जा रहा है। ऐसी शिकायतें उप जिलाधिकारी को मिली थी, तो जिलाधिकारी के निर्देश पर उप जिलाधिकारी डॉक्टर डी के सिंह और आशीष श्रीवास्तव के नेतृत्व में पूरे इकौना क्षेत्र में छापेमारी की जा रही है। अभी दो दिन पहले इकौना में एक अवैध रूप से संचालित अल्ट्रासाउंड सेंटर को भी सीज किया गया है। इकौना में अस्पताल के पास में राज अल्ट्रासाउंड नाम से एक सेंटर चल रहा था, जहां पर सीएचसी अधीक्षक के द्वारा छापा मारा गया तो उनके पास न कोई रेडियोलॉजिस्ट था, न ही कोई डॉक्टर था। और जानकारी मिली है कि इकौना इलाके में आसपास ग्रामीण इलाकों में दो दर्जन से अधिक फर्जी नर्सिंग होम, फर्जी अस्पताल, फर्जी clinic बना करके जो लोग इलाज कर रहे हैं, उनका नाम पता स्वास्थ्य विभाग की टीमों ने नोट कर लिया है। जल्द ही उनके ऊपर एफआईआर दर्ज करवाई जाएगी। गौरतलब है कि सिमगड़ा चौराहा, इकौना के बीरपुर के पास में, कटरा बाजार, सिमरी चौराहा के पास में कई अन्य जगहों पर से ये जानकारी मिली है कि मेडिकल स्टोर खुले हुए हैं और उसी के अंदर दवा इलाज चल रहा है, लोग इंजेक्शन लगा रहे हैं, लोग ऑपरेशन तक कर रहे हैं। ये सारी जानकारी स्वास्थ्य विभाग की टीमों को प्राप्त हुई है। इनका नाम पता नोट किया गया है और इनका नाम पता नोट करके जिलाधिकारी को सौंपा गया है। जिलाधिकारी के निर्देश पर बहुत ही जल्द इन सभी के ऊपर एफआईआर दर्ज करके कार्रवाई की जाएगी। स्वास्थ्य विभाग चाहता है कि ज़िले में कोई भी जो प्रशिक्षित ना हो, जो जिसके पास डॉक्टर की डिग्री ना हो, जिसके पास प्रैक्टिस ना हो, ऐसा कोई आम व्यक्ति, साधारण व्यक्ति किसी से किसी का इलाज करते हुए अगर पाया गया तो उसके विरुद्ध बहुत ही सख्त कार्रवाई अमल में लाई जाएगी। तो अब जो कि मुख्य चिकित्सा अधिकारी ने ये निर्देश दे दिया है कि जितने भी सीएचसी अधीक्षक हैं अपने अपने क्षेत्र में जा कर के दौरा करें और पता लगाएं कि कहाँ पर झोपड़ी में, टीन सेट के अंदर, कहाँ पर बरामदे में, कहाँ पर खुले में, कहाँ पर कौन सा clinic खुला हुआ है, कौन सा अस्पताल खुला हुआ है, कौन से डॉक्टर हैं, किसका रजिस्ट्रेशन है, किसके पास डिग्री है, किसके पास डिग्री नहीं है, कौन स्वास्थ्य विभाग के पूरे मानकों को पूरा करता है या नहीं पूरा करता है। ये छापेमारी लगातार तीन महीने तक चलेगी। इन तीन महीने के दौरान जो लोग अपना शटर बंद करके, दुकान बंद करके भाग जाएंगे, उनके खिलाफ भी कार्रवाई होगी। तो स्वास्थ्य विभाग पूरी तरीके से इस बार जो है <clears throat> सख्ती बरत रहा है। बहुत सारे झोला छाप डॉक्टरों की शिकायतें जिलाधिकारी को मिली हैं, कुछ शिकायतें पोर्टल पर मिली हैं और इसी क्रम में ये छापेमारी जारी रहेगी।